वीना पर लगे तारों को छेड़ने से निकलने वाला संगीत श्रोताओं की चिंता भुला देता है उन्हें माधुर्य में तल्लीन कर देता है हमारे देश के संगीतकार दूसरे राज्यों से डिजाइन किये कई वीना के विपरेत तंचावुर्वीना लेने का सुझाव देते हैं और सिफारिश करते हैं इसकी लगडी की तराशी तंचावुर्सरस्वती वीना को अनोखा बनाती है हम तंजावल वीना के डिजाइनरों के पास पहुँचे ताकि कलात्मक्ता की अद्भूत पारुकियों के बारे में जान सके बीना किसी तड़क भड़क के एक छोट इसे कम्रे में इन वीनाओं को विशेश रूप से प्रचलित पनरूती कठल के पेड़ों की लकड़ी से हाथ से तराश कर बनाया जाता है तीन टुकड़े मिलाकर वीना का निर्मान होता है जिसमें एक को पॉट कहते हैं जिसे लकड़ी के एक ही टुकड़े को तराश कर बनाया जाता है दूसरा धंड़नी यानिकी नली का या तना और तीसरा याची चेहरा होता है एक एकांध वीना नामक वादे का समकालीन डिजाइन है ये शांदार नकाशी का जीता जाकता नमोना बावन इंच लंबा होता है और इसका वसन आठ किलो होता है वीना डिजाइनर कलिया मूर्थी का कहना है कि पहले मौडल ओट्टू वीना के तीन भागो को बनाया गया था हर एक को लगडी के एक टुकडे पर अलग-अलग बनाकर बाद मूने एक साथ चोड़ दिया गया वीना के पौट के शिष पर लगी नलिका की उपर 24 ब्रास फ्रेट से उपजी धोनी जब वहाँ बनी चिदरों से निकलती है तो संगी इत निकलता है वीना डिजाइनरों में से एक ने कहा कि सुवर तब खुद बदल जाएंगे जब इन ब्रास फ्रेट्स के बीच खाली जगह में कोई गड़ बढ़ी होगी वीना वर्कस यूनियन के कोशा ध्यक्ष चिनप्पा इस बात परफ सोस जदाते हैं कि भावी पीड़ी में संख्या में बहुत कम लोग वीना के शौकीन है वीना डिजाइनरों का कहना है कि कोरोना संकट की कारण ग्राहगों की संख्या काफी कम हो गई है भले ही ये कामकार समय की प्रवरतिक अनुरूप विभिन डिजाइन पेश कर रहे हूँ लेकिन उन्हें इस कठिन दोर में वजूद बनाये रखने के लिए सरकार के संरक्षन की सरूरत है ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी भारत 24 सो घंटे लगातार खबरे देखने के लिए डाउनलोड करें एटीवी भारत है